दोस्तो वेलकम बैक माई न्यू ब्लॉग वीडियो तो दोस्तो इस वीडियो हम दिखाएंगे अपना गोसाइंगंज रेलवे स्टेशन जो कि पुराना रेलवे स्टेशन था अपने टाइम पे बन रहा है और है तो आप लोग को दिखाएंगे यहां का सीन कैसा है कैसा नहीं आइए दिखाते हैं आप लोग बाहर का सीन देख सकते हैं यहां पर वसाइंगे लिखा गया इस साइब से जाने का रास्ता है यहां पर दोस्तो आप लोग देख सकते हैं यह पूराना रेलो इस्टेशन है जो कि यहां पर अभी कार्य चल रहा है लेट फार्म इस साइड गवनर रहा है रोल के होगे अब इस साइड में देख सकते हैं नया रेलो इस विद्धी बना है अब लोग देख सकते हैं यह नया रेलो है यह बना है यहां पर लोग अंदर का सीन दिखाते हैं आप लोग देख सकते हैं बहुत ही अच्छा है आएध्धा जिला का सबसे बड़ा फ्लेट फार्म है यहां का दोस्तों आप लोग देख सकते हैं यह प्लेट फार्म जो की नया बनाए गया है और सबसे ज़्यादा यहां इन पर प्वलेट फार्म पर जो की बहुत जादा जगह फिर एक ने सबसे ज़याधा फिर कि अब आप अब आएप लोग पुर्राना फ्ल fund में शाथ के जो बना तर。 यह पूराना फ्लेट फार्म है जो कि अभी कार यहीं पर होता है वहाँ पर कार इस्टार नहीं किया गया उडगाटन तो हो गया है लेकिन अभी क्रेकट कारने का काम यहीं पर होता है अब लोग को अंदर से दिखाते हैं दोस्तों हम ओवर विरीच का सीन आपको दिखाते हैं ओवर विरीच से प्लेफार नमबर दो पर चल रहे हैं दोस्तों अब लोग देखेते हैं आने जाने के लिए हो गया है रास्ता बढ़िखाते हैं लेकिन प्रजन टाइम पर नहां पर कार चल रहा है दोस्तों अब लोग देख सकते हैं प्लेफार्म एक से प्लेफार्म दो दो पर आने के लिए ओवर विरीच बन गया है यहां पर और विरीच का सीन दिखाते हैं अब लोग को प्लेफार्म नंबर दो पर लेकर चलते हैं दोस्तों आप लोग देख सकते हैं यह प्लेफार्म नंबर दो है बहुत ही लंबा फ्लेफार्म मनाए गया है इस साइड में देख सकते हैं आप लोग अभी कार चल रहा है तो दोस्तों रेलोई स्टेशन का बैक ग्राउंड कुछ इस तरह से अप लोग को दिखाए हैं और तीछे का सीन आप लोग देख सकते हैं मैं ओबर ब्रिज के नीचे ख़ड़ा हूं तो दोस्तों इस वीडियो में यही तक मैं आसा करता हूं कि अब लोग को वीडियो बहुत ही अच्छा लगेगा तो वीडियो को लाइक कीजिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और मिलते हैं किसी और नए ब्लॉग वीडियो के साथ